नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं कानून के सेक्शन 104 की और धारा 304 ए की, यानी कि पुरानी आईपीसी की बात करते हैं तो वो सेक्शन 304 ए था और जो नई भारतीय न्याय संहिता बीएनएस पास की है केंद्र सरकार ने या पार्लियामेंट ने, उसका सेक्शन 104 बनता है। इसलिए जैसे अब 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 इस पर जो चर्चा होने वाली है वो ये, इस पर जो डिस्कशन मैं करने वाला हूँ वो ये करने वाला हूँ कि आखिर कानून पास होने के, प्रेसिडेंट का एसेंट मिलने के एक हफ्ते बाद क्यों ये बवाल हो रहा है, कानून पास होने के ग्यारह दिन बाद क्यों हो रहा है, और कानून इंट्रोडक्शन के एक वर्ष बाद क्यों हो रहा है, कानून के दोबारा संशोधन के दो महीने बाद क्यों हो रहा है, और मजे की बात है इसका एपिसेंटर मध्य प्रदेश क्यों बना हुआ है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, ये इसके एपिसेंटर बने हुए हैं, जिसमें भी सबसे ज़्यादा अगर कहीं से सूचना आ रही है तो वो मध्य प्रदेश से आ रही है। वो भी हम लोग चर्चा करेंगे क्योंकि मध्य प्रदेश में नई सरकार जो बनी है उसके मुखिया के रूप में मोहन यादव जी बैठे हैं, जो प्रखर हिंदुत्ववादी हैं, जिनका कठोर हिंदुत्व है, और वो भारतीय न्याय व्यवस्था, भारतीय शासन व्यवस्था, भारतीय दर्शन को स्थापित करना चाहते हैं। ऐसे ही आते ही उन्होंने लाउड स्पीकर के और मज़ारों के ये सब उन्होंने तुरंत तुरंत पहली कैबिनेट में ये कानून पास किए थे। इसलिए लोगों को बहुत ज़्यादा भय है कि ये कहीं हेमंत विश्व शर्मा जी, कहीं योगी आदित्यनाथ जी उसी कैटेगरी में तो स्थापित नहीं हो जाएंगे या उनसे भी प्रखर हिंदुत्ववादी होंगे। UTTER PRADEsh, बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड और, और मैं बात कहूँ कि छत्तीसगढ़, यहाँ की राजनीति मुख्य रूप से जाति की राजनीति है और वो ओबीसी की राजनीति है। ओबीसी राजनीति में पुरोधा बनकर कहीं उभरे तो नहीं है मोहन यादव, और ऐसा तो नहीं है कि बिहार में सारा खेल ओबीसी का ख़त्म हो जाए, ऐसा तो नहीं है UTTER PRADEsh में ओबीसी का खेल ही ख़त्म हो जाए। और जो ओबीसी अभी तक भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में पूर्ण रूप से नहीं आ पाया था, मैं ये नहीं कह रहा हूँ नहीं आया था, वो आया था, पूर्ण रूप से नहीं आ पाया था। कुछ को जाति जो चुन्नट होती है या जाति जो समस्याएं होती हैं वो थी, इसलिए इन लोगों का वोट अभी बचा हुआ था थोड़ा बहुत, जिसकी वजह से इनके कुछ विधायक, कुछ सांसद और उनकी राजनीति जिंदा थी। कहीं ऐसा तो नहीं है कि मोहन यादव जी के आने के बाद राजनीति पर पूर्ण रूप से इनके विश्राम लग जाए। दूसरी बात ये भी है कि आखिर कानून में संशोधन किए क्या गए हैं। क्या मोटर व्हीकल एक्ट में, एमबी एक्ट में परिवर्तन किया गया है? क्या एमबी एक्ट के परिवर्तन की वजह से ये जो सात साल की सज़ा और दस साल की सज़ा है, क्या ये सज़ाएं पहले नहीं थीं? क्या प्रावधान पहले नहीं थे?
और अगर किए गए हैं तो इससे क्या देश को नुकसान हो रहा है, क्या देश के ऊपर अत्याचार हो रहा है, क्या देशवासियों की सुरक्षा के लिए नहीं है, क्या इससे देश में एक्सीडेंट कम नहीं होंगे? ऐसे बहुत सारे विषय आज हम इस चर्चा में, इस डिस्कशन में, इस एनालिसिस में रखने वाले हैं। सवाल सेक्शन 104 का है। मैं आपको आईपीसी के बारे में बता दूं, इंडियन पीनल कोड में सेक्शन 299, 299 जो कल्पेबल होमिसाइड कहता था, कल्पेबल होमिसाइड का मतलब आपराधिक मानव वध। आपराधिक मानव वध के परिवार के जो सेक्शंस उस समय हुआ करते थे वो सेक्शन 300, सेक्शन 301, सेक्शन 302, सेक्शन 303, सेक्शन 304 बी, सेक्शन 304 और सेक्शन 305 और 6 भी आते थे। अब आप सोचिए कि जो 299 का परिवार है, यानी कि एक कॉमन डेफिनेशन जो 299 में है, वो डेफिनेशन 304 ए पर लागू नहीं होती थी। इसलिए जब भी ये प्रश्न भी अगर यूपीएससी में या जुडिशरी में आता था तो वो कहता था कि इनमें से कौन सा कल्पेबल होमिसाइड नहीं है, तो सेक्शन 304 ए जो कि नेग्लिजेंस या रैश एक्टिविटी को दर्शाता था, उस नेग्लिजेंस वाले सेक्शन में लिखा होता था कि death caused by negligence not amounting to not culpable homicide, जो कल्पेबल होमिसाइड नहीं है, यानी कि उस परिवार का नहीं है, लेकिन वो रैश की वजह से, वो नेग्लिजेंसी की वजह से वो घटना बनाता था, किसी व्यक्ति को मृत्यु कारित करता था, तो उसमें 2 वर्ष की सजा के प्रावधान थे। ऐसा नहीं है कि, कि पहले ये प्रावधान नहीं थे। सेक्शन 104 जो नई संहिता आई उसमें सेक्शन 299 की जगह सेक्शन 98 आ गया। मैं एक बात और आपको क्लियर कर दूं कि 90% प्रावधान, बल्कि 95% प्रावधान वही हैं जो इंडियन पीनल कोड में थे, केवल उनका रीशेड्यूलिंग किया गया है भारत के दर्शन के अनुसार, भारतीय न्याय व्यवस्था के अनुसार या भारत की आवश्यकताओं के अनुसार। पहले क्या था? पहले शासन को बचाने के लिए कानून था। शासन को बचाने से मतलब है कि अंग्रेज सरकार को बचाना चाहते थे, जनता के विषय उन्होंने सबसे बाद में डाल के रखे थे उसमें। अभी क्या है, जनता प्राथमिकता पर है और देश में न्याय व्यवस्था बनी रहे तो ये न्याय संहिता है। सरकार कैसे चलेगी, सरकार कैसे सुरक्षित रहेगी, देश कैसे सुरक्षित रहेगा, ये सरकार का काम है, जो लोगों के लिए नहीं है उसको भी डाला गया है, लेकिन उसके स्थान चेंज कर दिए गए। और उस समय ब्रिटिश इंडिया शब्द हुआ करता था, ठग एक शब्द हुआ करता था, ठग की पनिशमेंट हुआ करती थी, इंडिया ब्रिटिश ब्रिटेन की परिभाषा, वो सब परिभाषा हटा दी गई, उनका अब कोई रेलिवेंसी नहीं रही। तो परिवर्तन जो किया वो ये, और उसके बाद जो अभी तक के जजमेंट आए हैं उन जजमेंटों के आधार पर इसमें उन्होंने संशोधन कर दिया है। इसमें जजमेंटों में जो सेक्शन 104 नया बीएनएस का बना है, जिसकी वजह से ये बवाल हो रहा है और ये कहा जा रहा है कि हम ड्राइवर हैं साहब, हम 10 साल सज़ा काटेंगे मेरे बच्चों का क्या होगा, हम 7 साल सज़ा काटेंगे मेरे बच्चों का क्या होगा, 10 लाख रुपए जुर्माना कहाँ से भरेंगे, ये सब प्रश्नों को इसमें स्थान, मतलब इन प्रश्नों के उत्तर हैं। इसलिए चूंकि ऐसा नहीं है कि पहले सजा नहीं होती, सजा पहले भी थी, प्रावधान भी पहले था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट, नीचे हाई कोर्ट, कई एक हाई कोर्ट ने यह निर्णय किया था कि अगर ग्रॉस नेग्लिजेंस है तो वो धारा 304 में उसकी सजा होगी, यानी कि not amounting to murder, culpable homicide में उसको ले जाएंगे। पहले क्या, उससे पहले जब सब जजमेंट नहीं हुए थे तब ये था कि साहब अगर ये सिद्ध नहीं होता कि इसमें इंटेंशनली किया गया है लेकिन नेग्लिजेंसी थी, रैश ड्राइविंग थी, कहीं वो वैसे कर दिया गया था, तो फिर सजा 2 वर्ष की होती थी। लेकिन कोर्ट ने ये कहा कि भाई इसमें अगर ग्रॉस नेग्लिजेंस है, नेग्लिजेंस की कोई इंटेंशन नहीं है लेकिन नेग्लिजेंसी तो है। उसमें महाराष्ट्र का एक केस बड़ा आया था जिसमें महाराष्ट्र में एक महिला जिस जो अपने सौतेले बच्चे को लेकर जा रही थी, वो एक खड्डे में उसकी स्कूटी गिरी, दोनों गिर गए, बच्चे का सर एक पत्थर में लगा और बच्चे की मृत्यु हो गई। उसके बाद डिपार्टमेंट ने, पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन किया तो उस महिला को ही दोषी बता दिया और ये कहा कि सौतेला बच्चा था इसलिए मार दिया। वो महिला जेल से जब निकल कर आई तो उसने कोर्ट में अप्रोच किया और उसने कहा कि गड्ढा होने की वजह से मैं गिरी, मैं सौतेली माँ होने की वजह से नहीं गिरी, मैं रोज जाती थी, गड्ढे में स्कूटी गिरी है, ये गड्ढा जो है वो डिपार्टमेंट ने गलत तरीके से रोड बनाई जिसकी वजह से गिरी। अब डिपार्टमेंट ने रोड गलत तरह से बनाई तो उस पर इन्वेस्टिगेशन लिख दिया कोर्ट ने और ये कहा कि ये पता करो कि ये गड्ढा जानबूझ के था, कैसा था। तो मालूम पड़ा कि रोड नई नई बनी थी और रोड गलत फार्मूले से बनी थी या उसमें जो मटेरियल इस्तेमाल किया गया था वो बहुत खराब मटेरियल था। ये रिपोर्ट आ गई, एक मजिस्ट्रेट की अध्यक्षता में रिपोर्ट सबमिट हो गई। कोर्ट ने यह कहा कि जिनकी वजह से ये एक्सीडेंट हुआ, जिनका एक्सीडेंट हुआ वो नहीं, यानी कि वो महिला जो अपने सौतेले बच्चे को लेकर जा रही थी वो दोषी नहीं है, दोषी वो हैं जिन्होंने ये सड़क बनाई, दोषी वो हैं जिन्होंने इसका अप्रूवल दिया, दोषी वो हैं जिन्होंने इसका पेमेंट निकाला, दोषी वो हैं जिन्होंने इसका इन्वेस्टिगेशन किया था, जांच किया था या हैंडओवर लिया था। इसलिए इन सभी के खिलाफ धारा 304 का मुकदमा होना चाहिए, क्योंकि इनको ये बात मालूम थी कि इन गड्ढों की वजह से किसी की मृत्यु हो सकती है। अगर आपको ये अंदाजा है कि किसी की मृत्यु हो सकती है तो ये मर्डर तो नहीं है, लेकिन culpable homicide not amount to murder तो है।
यानी कि आपराधिक मानववध जो हत्या नहीं है वो तो है। हत्या में इंटेंशन चाहिए, आपने इंटेंशनली मारने के उद्देश्य से नहीं किया, लेकिन आपको यह पता था कि इस गड्ढे में गिरकर किसी की मृत्यु हो सकती है। ऐसे बहुत सारे जजमेंट आए, जैसे कोई नशे में गाड़ी चलाता तो आपको मालूम है कि नशे में गाड़ी बहक सकती है और किसी की मृत्यु हो सकती है, तो ये क्या है? ये नेग्लिजेंसी नहीं है, ये ग्रॉस नेग्लिजेंसी है। आपको मालूम है कि बिना इंडिकेटर दिए गाड़ी घुमा दी गई तो ये ग्रॉस नेग्लिजेंसी है, ये नेग्लिजेंसी नहीं है। नेग्लिजेंसी की कैटेगरी में उनको लाया गया है कि जो जा रहा है पिछले टायरों से एक्सीडेंट हो गया, उसको पता नहीं लग सकता कि पीछे कोई मर सकता है या पीछे कोई आ, आ सकता है या पीछे कोई लग सकता है। आगे किसी को बचाने का प्रयास किया, उसमें उसको ब्रेक धीरे से लगानी चाहिए, उसने एकदम ब्रेक लगा दी जिसकी वजह से पीछे वाली गाड़ी घुस गई, ये नेग्लिजेंसी है। लेकिन अगर इमरजेंसी में ऐसी ब्रेक लगाई गई थी कि उसके अलावा कोई साधन ही नहीं था, कोई, कोई और उपाय नहीं था, तो ये नेग्लिजेंसी नहीं है। इसके बचाव के लिए एक्सीडेंट जो एक्सेप्शन है, जनरल एक्सेप्शन है, वो एक्सीडेंट को इसमें दर्शाया गया कि अगर एक्सीडेंट होता है लेकिन उसका इंटेंशनली कोई रोल नहीं है, उसकी नेग्लिजेंसी भी नहीं है, फिर भी अपरिहार्य घटना हो गई, अपरिहार्य दुर्घटना हो गई, तो फिर हम उसको पूर्ण रूप से बचाते हैं। ये आज भी प्रावधान है। ये 304 ए ही नया शेड्यूल करके 101 में रखा गया और 101 में ये कहा गया कि जो रैश ड्राइविंग है या फिर जो नेग्लिजेंस ड्राइविंग है लेकिन नॉट अमाउंट टू मर्डर है, यानी कि पिछले वाले में not amount to culpable homicide sorry है, जो 304 ए में था कि not, not amount to culpable homicide, वही यहां पर भी कि not amounting to culpable homicide है लेकिन नेग्लिजेंसी है, रैश ड्राइविंग है जिसकी वजह से किसी की मृत्यु हो गई है, तो पहले 2 वर्ष की सजा थी, अब उसकी सजा 7 वर्ष कर दी गई है और जुर्माना लगा दिया गया है। पहले भी सजा और जुर्माना था। इसका दूसरा पार्ट एक और बना दिया, और दूसरा पार्ट ये बना दिया कि अगर मारकर भग गए, किसी की हत्या करके भग गए, इसको हिट एंड रन केस कहते हैं। हिट एंड रन केस में क्या होता था कि हिट किया, मर गया और आप डर के मारे भाग गए, तो इसको हिट एंड रन केस कहते हैं। तो हिट एंड रन केसेस के सुप्रीम कोर्ट तक बहुत सारे केसेस आ गए, जिन केसेस को ध्यान में रखते हुए, उनके जजमेंटों को ध्यान में रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने भी उसमें यह कहा था कि अगर हिट करके रन कर जाता है तो वो 304 का दोषी है। अगर वो उसको अस्पताल ले जाता, उसको बचाने का प्रयास करता, अथॉरिटीज को इन्फॉर्म करता, तो शायद उसकी जान बच जाती। इसकी वजह से ये बड़ा अपराध कह दिया गया है कि जो नेग्लिजेंसी ड्राइविंग, रैश ड्राइविंग की वजह से मृत्यु कारित करता है या एक्सीडेंट करता है और उसके बाद वो वहां से भाग जाता है, जिसको कहा गया हिट एंड रन। अगर वो हिट करके रन कर जाता है, भाग जाता है, तो फिर उसके मृत्यु होने की 100% संभावना है। इसलिए वो अपना कर्तव्य निभाए, अगर उससे हिट हो गया है तो वो उसको अस्पताल पहुंचाए, अथॉरिटीज को इन्फॉर्म करे, अथॉरिटीज को लाए। अगर वो ये रोल प्ले नहीं करता है तो फिर उसको 10 वर्ष की सजा के प्रावधान रखे जाएंगे।
तो आप समझिए हिट एंड रन को सुप्रीम कोर्ट ने कैसे कहा। जनता भी इस बात को जानती है कि हिट एंड रन में मृत्यु हो ही जाती है, लेकिन उसकी एक संभावना है कि बचाया जा सकता है। हाँ, इसमें यह जरूर है कि भाई हिट किया, रन किया और तुरंत लोगों ने घेर कर ड्राइवर को मार दिया। ऐसी परिस्थिति में आप जब उसकी हत्या, उसकी मृत्यु हो ही गई है, तो उसने इसमें प्रावधान रखा है कि आप अथॉरिटीज को इन्फॉर्म करेंगे, यानी कि पुलिस स्टेशन को इन्फॉर्म करिए, मेडिकल को इन्फॉर्म करिए, 100 नंबर डायल करिए, 101 नंबर, 102 जो भी नंबर है वो नंबर डायल करिए, या फिर 1098 डायल करिए और डायल करके सूचना दीजिए कि मैं गाड़ी से ऐसे ऐसे जा रहा था, ऐसे ऐसे एक्सीडेंट हो गया जिसकी वजह से इसकी मृत्यु हो गई, और अब चूंकि जनता ने मुझे घेर रखा है या जनता मुझे घेर कर मार देगी, इसलिए मैं उस स्थान पर नहीं जा सकता, आप कृपया करके इसको आपको मैं सूचित करता हूं, आप उनको बचाएं। और अगर ले जाने की संभावना है तो पहले उसको हॉस्पिटल ले जाएं, हॉस्पिटल ले जाने के बाद आप भाग जाइए, कोई समस्या नहीं। तो ये है तो ऊहापोह की स्थिति की जनता तो मारना शुरू कर देती है, तो जनता को भी ये समझना पड़ेगा कि अगर वो उससे एक्सीडेंट हुआ, वो रुक गया है, तो उसको अस्पताल ले जाने की पहली जिम्मेदारी जो दी गई है कि हिट एंड रन ना बने, वो पूरी करे। इस, इस कंफ्यूजन को आप सोच लीजिए कि मध्य प्रदेश से शुरू किया गया, क्योंकि मैंने पहले कहा कि ऐसा नहीं है कि ओबीसी राजनीति खत्म हो रही है, इसलिए एपिसेंटर उसका मध्य प्रदेश बनाया गया। मोहन यादव जी को कैसे कमजोर किया जाए, मोहन यादव जी को कैसे स्थापित ना होने दिया जाए, मोहन यादव जी को हटा, हटा दिया जाए, पार्टी के द्वारा ही हटा दिया जाए, उनके ऊपर इतने संकट डाल दिए जाएं कि वो खुद चले जाएं, ऐसा पूरा प्रयास इसमें किया जा रहा है। दूसरी बात इसमें यह है कि कांग्रेस ने ऐसा कहते हैं कि विपक्षी, विपक्षी दलों ने समर्थन किया है इन बंधों का। भाई मैं कहता हूं कि सजा तब होगी जब आपसे एक्सीडेंट होगा, सजा तब होगी जब आप रैश ड्राइविंग करेंगे, सजा तब होगी जब आप हिट रन कर जाएंगे, यानी कि वहां से भाग जाएंगे तो सजा होगी। लेकिन अगर आप सावधानी पूर्वक गाड़ी चलाते हैं तो सजा क्यों होगी? अगर सावधानी पूर्वक वहां पर आप चलते हैं तो सजा क्यों होगी? और एक्सीडेंट हो जाता है जो अपरिहार्य है, वो वैसे ही बचाव पहले से है कि भाई एक्सीडेंट हो गया तो वो अपरिहार्य दुर्घटना थी जिस, जिसको रोका नहीं जा सकता था, वो हो ही गई। किसी की गाड़ी पंचर हो जाती है वो एकदम बहक जाता है, किसी का ब्रेक फेल हो गया एकदम बहक गया, कोई दूसरा सामने से ब्रेक फेल हो गया वो घुस गया आके, कोई बिना देखे अंदर अचानक घुस गया, आपकी कोई गलती नहीं है, वो उसकी मृत्यु हो गई। इन सभी मामलों में जनरल एक्सेप्शंस में बचाव भी इस कानून में दिया गया है कि आपके ऊपर कोई, आप दस, दस साल, सात साल, दो साल छोड़ दीजिए, किसी भी प्रकार की कोई भी सजा इसमें नहीं मिलेगी और सजा का कोई मतलब ही नहीं होता।
बिल्कुल साफ, क्योंकि आपका कोई दोष नहीं। लेकिन भाई शराब पीकर गाड़ी चलाओगे तो आप कहते हो कि कोई मर जाता है मुझे दस साल की सजा होगी। आप सोचो जो मर जाएगा उसके परिवार का क्या होगा। आप कहते हो मुझे दस लाख रुपए का जुर्माना होगा, तो जो मर गया है उसके परिवार के खर्चे कैसे चलेंगे। आप कहते हो कि रेस ड्राइविंग की वजह से मृत्यु पर मुझे सात साल भेजा जाता है। अरे भैया, उसके बूढ़े माँ बाप जो सत्तर साल के हो गए उनका क्या होगा, उसके बच्चे जो अभी पाँच साल छः साल सात साल के हैं उनका क्या होगा, उनका क्या होगा जिनका पूरा परिवार उसी व्यक्ति पर जो मृत्यु हुई है जिसकी वजह से आप कह रहे हो मुझे जेल क्यों भेजोगे, उस व्यक्ति पर निर्भर है। मेरा मानना यह है कि इस पूरे कानून में कानून इंट्रोडक्शन के दो महीने बाद, ये 11 अगस्त को दोबारा रखा गया है, यानी कि हालांकि 2023 में शुरुआत में फरवरी में रखा गया था, फिर बाद में ये संशोधन के लिए चला गया, फिर अमित शाह जी ने 11 अगस्त को लोकसभा में उसको रखा और 25 दिसंबर को प्रेसिडेंट की एसेंट आई। चर्चा हो रही थी, किसी को आंदोलन करना होता तभी करता। मोटर व्हीकल एक्ट की कोई बात अभी नहीं है, पुराने कानून में ही केवल सजा कठोर कर दी गई है। पुराने कानून में आपको हर हालत में जेल जाना पड़ेगा ऐसी व्यवस्था तब भी नहीं थी, ऐसी व्यवस्था आज भी नहीं है। कल्पेबल होमिसाइड तब भी कानून तब भी बाहर था इस सेक्शन से, आज भी बाहर है। कल्पेबल होमिसाइड में तो वैसे भी नहीं बच सकते आप, अगर जानबूझकर हत्या करते हैं, इरादतन हत्या करते हैं तो इरादतन आपकी मृत्यु, उसकी मृत्यु हो जाती है, या फिर वो कल्पेबल आपराधिक मानव वध के कैटेगरी में आता है, अपराध की कैटेगरी में आता है। लेकिन जो नेग्लिजेंसी है, असावधानी, वो तो आता है, वो तो पहले भी आता था, केवल सजा बढ़ा देने मात्र से जैसे पहले बचाया जाता था वैसे आज भी बचा जा सकता है। जैसे पहले सजा दो साल की आप काट कर आते थे लेकिन नेग्लिजेंसी होती थी, तो भैया मैं कहता हूं शराब पीकर गाड़ी मत चलाइए, सावधानी पूर्वक चलाइए, हाईवेज पर वही चलाएं जिनके पास लाइसेंस हो और धीरे चलाइए। दो दिन का आपका ट्रक का सफर है, दो घंटे ज्यादा लगेंगे, इससे ज्यादा नहीं लगता। तो क्यों धोखे चले जा रहे हो सौ की स्पीड पर, जब वहां पर वो लगा हुआ है कि 80 से ज्यादा की स्पीड नहीं हो सकती, ट्रक की स्पीड 60 से ज्यादा नहीं हो सकती, लोडेड ट्रक की यह जाएगा, जब नियम बने हुए हैं उन नियमों के अनुसार अगर आप चलोगे तो आपको एक घंटे की भी सजा नहीं होने वाली, एक दिन की भी सजा नहीं होने वाली। आप ड्राइवर वर्ग, मैं कहता हूं मैं भी गाड़ी चलाता हूं, मेरे पास है, वो मेरे लिए भी तो है, आम आदमी के लिए भी तो है, तो मैं तो सावधानी पूर्वक चलाता हूं। और अगर वो एक्सीडेंट हो जाता है तो बचाव पहले से है, जिसमें मेरी कोई फॉल्ट नहीं है, मेरा कोई नेग्लिजेंसी नहीं है। इसलिए यहां पर प्योर राजनीति हो रही है, और वो राजनीति भी कैसी, लोकसभा चुनाव आ रहा है, उनको लग रहा है कि राजनीति कर लें। अतः भारतीय जनता पार्टी या सरकार ने उसको कोई जवाब अभी तक नहीं दिया। मुझे लगता है उसका कारण ये रहा होगा कि पहले इनको बढ़ लाने दो, अपोजिशन को आ जाने दो, अपोजिशन जब इसको बड़ा तूल पकड़ा देगा देश में और देश की जनता त्रहिमाम त्रहिमाम करने लगी, तब सरकार उसका जवाब देगी। तो उससे जागरूकता तो फैलेगी ही। जो सरकार का बजट होता है कानून की अवेयरनेस के लिए चारों ओर उसका प्रचार प्रसार करना, वो भी खत्म हो जाएगा, वो भी पैसा बच जाएगा और राजनीति भी फुल टास हो ही जाएगी, अपोजिशन इसमें फंस भी जाएगा। इसलिए मेरा मानना यह है कि मोदी जी की पिच पर अपोजिशन गलत बॉलिंग कर रहा है, जिस पर सिक्सर ही पड़ेगा। अभी जब तक वो नॉट बॉल कर रहे हैं, नॉट बॉल से मतलब उसको टच नहीं कर रहे हैं, लेकिन विकेट पर आप डाल रहे हैं, वो टुक टुक करके प्लेस कर रहे हैं, उसको केवल रोक रहे हैं या रोक भी नहीं रहे हैं, तब तक के लिए ही है ये है सब कुछ। जिस दिन उनको सही लगेगा कि बॉल सही पड़ गई है, उस दिन वो सिक्सर लगाएंगे। इसलिए मोदी जी की पिच पर विपक्ष खेल रहा है, जिसमें सिक्सर की संभावनाएं ज़्यादा बनती हैं और इससे, इससे उनकी ही पिच पर आप हारेंगे। पहले भी होता रहा है ऐसा। सीए पर भी लोग कह सकते हैं कि सीएए के मामले में सरकार ने ये नहीं किया, वो नहीं किया, ऐसा हो गया, वैसा हो गया, लेकिन याद रखिएगा सीएए का लाभ तो भारतीय जनता पार्टी को ही मिला, सरकार को ही मिला, और उन्होंने सीएए के कानून को कानून बनाकर ही रखा। इम्प्लीमेंटेशन कैसे हो रहा है वो आपको मैं नहीं बताऊंगा, क्योंकि वो हो रहा है और वो लगभग हो गया है, सबके डेटा बन गए हैं। मैंने वो हिंट आपको देता हूँ, पारिवारिक आईडी बनानी है सरकार ने, <clears throat> वाहन की आईडी बनाई है सरकार ने, सब चीज़ें आधार से लिंक कर दी हैं सरकार ने। आधार का फिजिकल वेरिफिकेशन शुरू होने वाला है। नए आधार बिना फिजिकल वेरिफिकेशन के हो नहीं रहे हैं, पुराने आधारों को रिन्यू किया जा रहा है, इसलिए वो सब कुछ सामने आ जाएगा जो गलत तरीके से हुआ। एनआरसी हो ही जाएगी और इसके साथ साथ आधुनिक तरीके से जनगणना भी हो जाएगी। वो कर रहे हैं, सही से कर रहे हैं, आपको पता भी नहीं लगेगा कि कैसे कब सीएए लागू हो गया। बहुत सारे राज्यों ने अपने यहाँ डोमिसाइल बनाने शुरू कर दिए हैं और डोमिसाइल बनाकर वो डोमिसाइल ही आधार होगा नेशनल पॉलिसी का, यानी कि सिटीजनशिप का, क्योंकि डोमिसाइल पाँच वर्ष जिसकी डोमिसाइल रहती है वो सिटीजनशिप क्लेम कर लेता है। पहले सिटीजनशिप नहीं मिलती, पहले डोमिसाइल हमारे यहाँ मिलती है, जैसे कि यूएस और दूसरे कंट्रियों में परमानेंट रेजिडेंस मिलता है, पीआर मिलती है, वैसे हम उसको डोमिसाइल कहते हैं। डोमिसाइल के बाद सिटीजनशिप मिलती है। तो कानून में संशोधन हो गया है, पाँच वर्ष कम से कम लगेंगे डोमिसाइल देने के बाद, और फिर नागरिकता दी जाएगी। वो उस पर चर्चा हम कभी फिर और करेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।